सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी की तरफ से एक नया स्मार्टफोन Realme 7, जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं, आपको ये मोबाइल खरीदना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बॉक्स पर आपको पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी दोस्तों इसके बॉक्स के ऊपर आपको रेट लिखा हुआ मिलता है ऊपर की तरफ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, तो अट्ठारह हज़ार का रेट है, लेकिन ये आपको पंद्रह हज़ार में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं पंद्रह हज़ार में इसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक दिया गया है ट्रांसपेरेंट कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है वाइट कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो डेटा केबल तो इसके साथ आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो काफ़ी हैवी चार्जर है, बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। अब इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक तीस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, तो चार्जर भी इसके साथ आपको बहुत बढ़िया मिल जाता है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 7 के साथ पंद्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको बहुत अच्छे ही दिए गए हैं, टाइप सी केबल भी है बहुत अच्छी क्वालिटी की और फास्ट चार्जर भी बहुत अच्छा दिया गया है। तो इस चीज़ में तो ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इस मोबाइल का वाइट कलर आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। वाइट कलर के साथ साथ आपको ब्लू कलर का भी इफेक्ट मिल जाता है बैक पैनल पे, जो काफ़ी अच्छा लगता है। और कुछ दूसरे कलर्स के भी इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं आपको कुछ इस तरीके से, जो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो लुक वाइज तो इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसी के साथ मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। कुछ इस तरीके से आपको लेफ्ट साइड पर लाइनिंग देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर आपको मिल जाती है रियलमी की ब्रांडिंग। लेकिन दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर मुझे इसमें कमी लगी। अगर ग्लास डिज़ाइन होता तो बहुत बढ़िया रहता, क्योंकि इसमें आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाएंगे इसके बैक पैनल पे। बाकी दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में, तो पीछे की तरफ आपको लेफ्ट साइड पर चार कैमरे दिए गए हैं ऊपर की तरफ इस तरीके से, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। कैमरे को लेकर ये मोबाइल बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इस मोबाइल का डिज़ाइन कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है, वाइट कलर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बाकी ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो इसके अंदर आपको 6.5 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है, तकरीबन साढ़े छः इंच की, जो कि एक I P S full H D plus display दी गई है। तो इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले तो नहीं मिलती, I P S ही दी गई है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर ये मोबाइल एक्चुअल में कैसा है मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी दोस्तों डिस्प्ले साइज़ तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसी के साथ बात करें उससे पहले यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस दोस्तों इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है और अच्छी चीज़ यह है इसके डिस्प्ले के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो जब आप ऐसे ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आपको इसके अंदर काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है बाकी दूसरे मोबाइल्स के कंपेरिजन में। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। अब इस मोबाइल की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है डिस्प्ले का पंच होल कैमरे के साथ। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर, जो काफ़ी अच्छा लगता है। नॉच वाला डिज़ाइन इसके अंदर आपको नहीं दिया गया, तो डिज़ाइन भी इसके अंदर आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। बाकी अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे डिस्प्ले की, तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता, क्योंकि इसी टाइप की डिस्प्ले आपको पहले के रियलमी स्मार्टफोन्स में भी देखने को मिलती थी जो इस मोबाइल में दी गई है। लेकिन डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। ब्राइटनेस, कलर्स, हर चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है डिज़ाइन के साथ। अच्छी चीज़ यह है दोस्तों, साइडों से जो इसका डिज़ाइन है वो आपको कर्व्ड मिलता है, तो ग्रिप करने में भी ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है, उसी के ठीक नीचे वॉल्यूम के बटन्स। सिम की ट्रे ऐसे मिलती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको दी गई है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, चार्जर भी बहुत अच्छा दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन जिसके अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है, इसमें आपको साइड में ही दिया गया है, बैक पैनल पे नहीं मिलता। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में पसंद है या फिर बैक पैनल पे। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इस तरफ प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब दोस्तों पंद्रह हज़ार में इस मोबाइल के अंदर आपको मिलती है छः जी बी की रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी मेमोरी इसके अंदर आपको फ्री दी गई है। तो चौंसठ जी बी में से इसके अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है इक्यावन जी बी के आसपास, तो इतनी स्टोरेज इसके अंदर आपको फ्री दी गई है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड टेन। ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ में आपको दिखा देता हूँ, प्रॉपर बड़ी देखने को मिल जाती हैं, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। बैटरी इसके अंदर आपको बहुत अच्छी दी गई है। एक दिन का बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर तो ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। इससे पहले के स्मार्टफोन्स में हमें फास्ट चार्जर तो ऐसा ही देखने को मिलता था जो इस मोबाइल के अंदर दिया गया है, बाकी बैटरी कम देखने को मिलती थी, लेकिन इसके अंदर आपको बैटरी भी काफ़ी अच्छी दी गई है और फास्ट चार्जर भी बढ़िया मिल जाता है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र भी हैं, आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, जैसे आपको गेमिंग वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इस मोबाइल के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, क्योंकि प्रोसेसर इसके अंदर आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। प्रोसेसर को लेकर भी ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है Realme 7 में पंद्रह हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इस मोबाइल को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको रियलमी पे भरोसा है या फिर नहीं। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इस मोबाइल में कैसी है, क्योंकि इसके अंदर आपको कुछ कमियां भी देखने को मिलती हैं, कुछ चीज़ों में ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए, आपके लिए कैमरा मैटर करता है, तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अंदर आपको कैमरा बहुत अच्छा दिया गया है।
अच्छे कैमरे के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं। बाकी दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, आपको डिस्प्ले की वजह से ही मोबाइल लेना है तो इसके अंदर वैसे तो आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है, जिसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। लेकिन अगर आपको सिर्फ डिस्प्ले की वजह से ही मोबाइल लेना है, आपको डिस्प्ले ही बेस्ट चाहिए, तो दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले को लेकर दिक्कत तो नहीं होगी। बाकी और ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं डिस्प्ले को लेकर इस मोबाइल से, इस रेंज के अंदर पंद्रह हज़ार के बजट में, क्योंकि इसके अंदर आपको आईपीएस की डिस्प्ले दी गई है, एमोलेड नहीं मिलती। अगर एमोलेड होती तो बहुत अच्छा रहता। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अंदर आपको बैटरी भी बहुत अच्छी दी गई है और इंपॉर्टेंट चीज़ इसके साथ आपको फास्ट चार्जर बहुत अच्छा मिल जाता है। तो अच्छी बैटरी के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं, बैटरी बहुत अच्छी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की परफॉर्मेंस ज़्यादा, आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर भी बहुत बढ़िया दिया गया है। अच्छी परफॉर्मेंस के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं। अगर आपकी परफॉर्मेंस की ही ज़रूरत है तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आखिर में अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन भी इसके अंदर आपको बहुत अच्छा दिया गया है लुक वाइज। बाकी अगर क्वालिटी भी और ज़्यादा बेटर होती तो बहुत अच्छा रहता, क्योंकि मुझे इसमें ये कमी लगी। अगर ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो काफ़ी अच्छा रहता। बाकी लुक वाइज तो डिज़ाइन इसके अंदर आपको बहुत अच्छा दिया गया है, तो आप कवर के बिना यूज़ मत करिएगा अगर आप ये मोबाइल लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, स्मार्टफोन के अंदर आपको कमियां तो देखने को मिलती ही हैं, परफेक्ट तो कोई सा भी स्मार्टफोन नहीं होता। बाकी मैटर ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इस मोबाइल में कैसी है। तो अगर आपके लिए ये तीन चीज़ें मैटर करती हैं, मोबाइल का कैमरा, परफॉर्मेंस और तीसरी बैटरी, तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये तीन चीज़ों में ये मोबाइल बिल्कुल बेस्ट लगा मुझे। और दो चीज़ें मुझे इस मोबाइल की नॉर्मल ही लगी, एक तो डिस्प्ले जो कि एमोलेड नहीं दी गई, दूसरा प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है। तो इन दो चीज़ों में मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा। अब दोस्तों कमी आपको हर स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगी। अगर आपके लिए ये तीन खूबियाँ मैटर करती हैं, जो इसकी तीन बड़ी खूबियाँ हैं, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। फिर भी इसकी कीमत को देखते हुए मुझे ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा पसंद आया इसका कैमरा और परफॉर्मेंस की वजह से। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको ये मोबाइल कैसा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।